नवस्कार में हुश्वानी बिहारी निउस में आपका स्वागत है एक साथ 33 C.O. को राजस्व और भूमी सुधार विभाग ने किया सस्पेंट यही नहीं इसके आलावा 100 SSEO है जिन्हे शो काउज किया गया है और इनसे असपस्ट्री करन मांगा गया है व्रस्ट रेलबे अधिकारियों को CBI ने किया गिराफतार बिहार के व्रस्ट आधिकारियों पर CBI लगातार शुतंजा कस रही है इसी कड़ी बेर इश्वत खोड़ संजय कुमार समस्तिपूर के वर्य मंडल परिच्वादन प्रवंधक रुपेश कुमार और सोनपूर के वर्य videos को गिरफतार किया गया है आरोप है कि ये पुड़ो मदे रेल के रेलवे को सामान लोडिंग के लिएivan अलोच्मेंट में प्राथ मिक्ता देने के लिए अवेट जरीके से आर्थिक लाम लेते थे इस दोड़ान इनके 16 ठिकानों पर शापे मारी में लाखों कैश भी बढ़ावन्द हुए हैं सूखे के स्थिती देख बिहार सरकार दोड़ा किसानों को राहत देने की कोशुश चार बिहार में इस साल मौनसून ने विहारवासियों को खूब तरसा आया है परियापत से कम हुई बारिश की वाज़े से पैते जूखे के स्थिती में पहुँच चुके हैं किसानों की फसले बरबाद हो गई है हालांकी सरकार इन सब को देखते हुए ठोस कदम उठाने का परियास कर रही है ताकि किसानों को राहत मिल सके इसी कड़ी में बिहार के मुख्य सचीब आमिर सुम्हानी ने सभी जिलों के डीम से वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जड़िया हालात की जानकारी ली इस थितियों का शुर सस्तर पर आकलन कर राज्य सरकार ने किसानों को परते दिन 16 घंटे बिजली उपलब्ध कराने वैकलपिक फसलों की विवस्था कराने तथा डीजल अनुदान देनी के परकिरिया तुरंत शुरू करने का निर्देश दिया है मालू होगी अधितम तीन सिचाय के लिए बिहार सरकार डीजल के लिए 600 रुपे तक का आर्थिक सहायता परदान कर रही है सालों बाद नाग पंचमी पर बन रहा है खास सयोग श्रावन महीने के शुकल पक्ष के पंचमी तिथी को हिंदू समुदाय के लोग आज नाग पंचमी का पावन पर्व मना रहा है सावन माह में नाग पंचमी का खास महत्तो होता है भगवान शंकर को सावन और नाग दोनों काफी प्रिये माने जाते हैं श्रावन शंकर के खास माने जाने वाले नाग की विशेस पूजा होती है बिहार में पहली बार होगी बाल सिपाही की बहाली होने वाली है जी हाँ आपको बता दे कि इनकी आयू सीमा 12 से 18 वर्ष के बीच होगी बिहार सरकार ये विशे से कदम ज्यूटी रहते हुए मृत पुलिस कर्मियों के नाबालिक आश्रीतों के लिए उठा रहे है आपको बताते चले कि बिहार में ऐसे एकतिस बाल सिपाही की बहाली की जानी है जिनके लिए योग्य उमिदवारदवार आवेदन भी किये जा रहे हैं जिनमें 14 प्रस्तावों को लंबित रखा गया है क्योंकि इनकी उम्र 12 वर्ष से कम है आपको ये भी बताते चले कि इन बाल सिपाहीों से सामाने सिपाही की तरह काम नहीं लिया जाएगा स्कूल कॉलेज में कलास के बाद पुलीस के दफ्तर में कुछ घंटी के लिए उन्हें काम करना होता है सिपाही का आधा वेतन देने का प्राबधान भी है वही 18 वर्ष की उम्र सीमा के बाद ये शारी करूप से फिटोने पर सिपाही बनते हैं ने था इन्हें छूट देकर इस पत पर न्यूक्त किया जाता है राजधाने में पार्किंग की दिक्कत से मिलेगा चुटकारा बनेंगे 10 मल्टी लेवल पार्किंग बिहार के राजधानी पतना में पार्किंग की समस्या अक्सर देखे जाती है हलांकि अब लोगों को पार्किंग की समस्या से निजात मिलेगा पार्किंग की समस्या को देखते हुए शोहन में आठ जगह गांधी मैदान रोड, एक्जिबिशन रोड, फ्रेजर रोड, स्टेशन रोड, बुध मार्ग, बेली रोड, पुर्वी बोरिंग कनाल रोड, बोरिंग रोड पर मल्टी लेवल पार्किंग बनाई जाएगी साथ ही गंगा नदी के किनाडे दिखा घाच पर बायो डाइवर्सिटी पार्क का भी निर्मान होगा या एहम फैसला पतना स्मार्ट सीटी लिमिटेद बोर्ड की 23 भी बैठक में ली गई है इसके अलावा मौरिया टावर का जिर्नो धार करके इसे नौमंजला इमारत में वि पाजंद्र नगर टर्मिनल भूतनात क्रोशिंग कुम्राड में फुट ओवर ब्रीज बनाये जाएंगे वोटर लिस्ट में नाम जुरवाने के लिए अब एक नहीं बल्कि चार्च और मौके मिलेंगे मालूम हो कि किसी भी नए वोटर को अपना नाम जुरवाने के लिए एक ही समय एक जनवरी को अठारा साल पूरे होने पर दिया जाता था लेकिन अब नए वोटर एक जनवरी के अलावा एक अप्रेल एक जुलाई और एक ऑक्टुबर को भी अपना नाम वोटर लिस्ट में जुरवा सकेंगे साथी नए डेट के मुताविक आवेदन वोटर ल बिहार के साथ साथ देश का नाम रोशन करता है इस बीच बिहार के मुझफरपुर के रहने वाले 18 वर्स से कम उम्र के एक बच्ची ने बड़ा कारणामा कर दिखाया है इसने नौविक अक्षा में ही पहली कंपनी खोली थी इस उपलब्दी के बाद सुर्यांश दुनिया एजेंसी क्रंच बेस की रैंकिंग के अनुसार सुर्यांस का रैंक मातर 14 है जो कि दुनिया के सबसे अमीर वेक्ती एलन मस्क, मार्क जुकरबर्ग, उद्योग पति बिल गेट्स, मुकेश अंपानी के रैंक से काफे उपर है लालो यादब को CBI कोच ने दी बड़ी राहत राज़त और राज़त सुप्रिमो लालो यादब के समर्थकों के लिए अच्छी खबर है दरहसल लालो यादब के सिंगापूर में इलाज का रास्तर साफ हो गया है बीते दिन लालो यादब के पास्पोर्ट का रिन्यू करनी की अनुमत CBI कोच ने दे दी है जिसके बाद अब वे जल्द ही इलाज के लिए सिंगापूर जा सकते हैं। के बाद मुकामा विधास भाक्षित की सीट खाली हो गई है जिस पर उपचुनाओ होना है इसके लिए तमाम राजनितिक पाच यहां कोशिश में लगी है वही अनन्द सी की पतनी निलम देवी उपचुनाओ में विरोधियों को चक कर देनी के लिए तयार हैं। अनुई जिसमें भाजपा राश्ट्री अद्यक्षु जेपी नडड़ा और ग्रिह मंत्र यमित शाहा आये थे इस दोरान जेपी नड़ा की दिये गए एक बयान पर राज़त पूरी तरह से भड़क गई है दरसल उन्होंने कहा था कि सभी दल समाप्त हो जाएंगे और 243 सीटों पर तैयारी करेंगे मुकेश उसेहनी अपने ही नेताओं दोरा धोखा दिये चौने के बाद अब मुकेश उसेहनी अकेले पड़ गया है हालांकि उन्होंने कोशिश नहीं छोड़ी है और अलग अलग जिलों में घूम घूम कर अपनी पाटी की विस्तार और कारि करताओं के अंदर जोश भढ़ने की कोशिश कर रहे हैं इस दोरान मुकेश उसेहनी ने बिहार विधानसभा के गुल 243 सीटों पर तैयारी करने की बात कही है मुकेश उसेहनी ने कहा कि हम लोग पूरे राजच में लोग सबा और विधानसभा सीट के अनुसार तैयारी कर विधान सभा की 243 और लोग सभा की 40 सीटों पर हमारी तैयारी चल रहे हैं मुगर्श सेहनी का यह भी कहना था कि ना केवल बिहार वलकि जारकंड और उतर परदिस में भी हम लोग तैयारी कर रहे हैं क्या तीसरी T20 में वापसी कर पाएगी भारतिय टीम भारतोरों वेस्ट इंडिस के बीच पांच मैचों की T20 सीरीज का तीसरा T20 मुकाबला मंगलवार 2 अगस्त को खेला जाना है जोकि रात साड़े नौ बजे भारतिय समया अनुशार शुरू हो जाएगा गिर्केट के सबसे चोटे प्राडूप T20 किर्केट में भारतिय टीम ने इस साल गजब का प्रदर्शुन किया है लेकिन मेजवान वेस्ट इंडिस के टीम ने वार्नर पार्क संत किट्स में खेले गया है दूसरे T20 मुकाबले में पाच मिकेटों में रुमांचक जीते दर जिश्व के चैनल डिटीय स्पोर्ट्स पर भी आप इस मैश को लाइफ देख सकते हैं जिसके लिए आपको कोई भी शुल्क देनी की आवास सकता नहीं है देशवर में कोरोना के मामले में दूसरे दिन भी मामली कमी केंद्री स्वास्त मंत्राले दौरा आज वियानी मंगल को जारी किये गए कोरोना रिपोट के अनुसरा, पिछले 24 घंटों में जान गवानों वाले की संख्या 44 से यहां बिहोर की बात करे तो यहां जारी किये गए आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब में कॉमेंट सेक्शन में लिकर दिया था जिन्होंने पुछे का सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राज कुमार परसाथ, नुनु कुमार, सुजाता पांजे, राम शकरदास, राकेश कुमार, मैकाल मुर्मू, अब्जेट रहने के लिए देखते रहें विहारी न्यूस साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दवाना ना भूले धन्यवाद